Hello guys, welcome back to our channel, मैं हूँ इकरान शर्मा जब कीवी एप लाँच हुआ था तो इन्होंने सबसे पहला क्रेडिट कार्ड लाँच किया था Axis Bank के साथ मिलके तब मेरे आप लोगों को बताया था कि सिर्फ Axis नहीं और बैंक के साथ मिलके भी जो कीवी है वो नए क्रेडिट कार्ड से इंट्रिजूस करेंगे और इसी रेंज में अब न्यू क्रेडिट कार्ड इन लोगोंने लाँच कर दिया है येस बैंक के साथ मिलके क्लिक क्रेडिट कार्ड इन्होंने इंट्रिजूस किया है UPI Payments के लिए रुपे नेटवर्क पे मिलेगा lifetime free होगा और इसके साथ मिलेगा आपको new on subscription जिसमें आपको 5% तक का cashback मिलेगा कीवी एप से और मिलेंगे airport lounge access बिलकुल free और जो credit card मिलेगा वो भी बिलकुल free मिलेगा और इससे भी अच्छी news यह है कि जल्दी ही कीवी app पे fixed deposit के against भी आपको credit card मिलना शुरू हो जाएगा जिससे आप UPI से link करके 1% तक का cashback अपने credit card से earn कर पाएंगे तो यह तीन परिके के अब credit card होंगे पहला access bank वाला, दूसरा yes bank वाला and तीसरा fixed deposit वाला तो यह जो नया credit card launch किया है neon subscription launch किया है जिसमें आपको 5% तक का cashback मिलेगा airport lounge access मिलेगा, सारी details आपको एक single video में मिलने वाली है चैनल पे नय है तो जरूँ subscribe कर दीजेगा without further delay, let's get into the details yes bank click credit card को launch करने के साथ कीवी ने neon subscription भी introduced किया है, जिसमें आपको 5% का cashback मिलेगा and airport lounge access मिलेगा, सबसे पहले आपको यह जान लेना जरूरी है कि अगर आपके पास पहले से access bank का credit card है जो quick credit card था access bank का जो specially कीवी के लिए introduced किया था, तो आपको अगर neon subscription चाहिए, तो उसके लिए आपको 999 रुपीज का एक fee देना होगा, बट अगर आप पहली बार कीवी एप के थूँ या तो access bank वाला, या फिर yes bank वाला, इन में से कोई भी credit card अगर apply करते हैं और वो approved हो जाता है तो यह 999 रुपीज का जो subscription free है, वो आपको बिल्कुल pay नहीं करना होगा और यह neon subscription आपको completely आपके UPI payments पे आपको 1% का cashback देता है, online spends पे 2.5% का cashback देता है and बाकी जो snap deal पे आप spend करेंगे, उस पे आपको 5% का cashback देता है, तो यह credit card भी अच्छा 200 रुपे के fee के साथ आता है, apply करना चाहते हैं, description में लिंक है, वह से कर सकते हैं सबसे पहले तो यह S-Pank का click credit card है, especially designed for Kiwi app, यह आपको lifetime free मिलेगा, इसके लिए कोई भी joining fee आपको pay नहीं करना होगा, ना annual fee पे करना होगा, प्लस यह credit card जो है, एक virtual credit card होगा रुपे network पे, क्योंकि यह design किया गया है UPI payments के लिए, ताकि आप Kiwi app से इसको link करें और उस पे मिले आपको 2% तक का cashback आपके UPI payments पे, yes, अब आपके UPI payments पे Kiwi app के तुरू आपको 2% का cashback मिलेगा and milestone benefits के रूप में 3%, 4% and 5% का cashback भी मिलेगा, सबसे पहले यह credit card है, अगर आप इससे non-UPI payments करते हैं, तो हर 200 रुपे spend करने पे आपको 2 reward points इस credit card पे मिलेंगे जो yes bank के reward points होंगे Kiwi से इनका कोई लेना देना नहीं है, बट आपको इस पे Kiwi भी मिलेंगे, 2 reward points 200 रुपे पे तो मिलेंगे ही, प्लस इस पे अगर आप अपने credit card से, virtual card से online जब spend करेंगे, तो 100 रुपे spend करने पे आपको 0.50% का cash pack मिलेगा, याने कि आपको 100 रुपे spend करने पे वहाँ पे मिलेंगे, 2 kiwis, 1 kiwi की value 25 पैसा होती है, तो यहाँ पे आपको 2 reward points 200 रुपे spend करने पे मिलेंगे, and 100 रुपे spend करने पे, आपको 2 kiwis मिलेंगे, याने की 200 रुपे spend करने पे आपको 4 kiwis मिलेंगे, याने की 200 रुपे spend करने पे आपको 1 रुपे की value के kiwis मिल जाएंगे, तो यह online spend पे है, बट अगर आप अपने इस credit card से UPI payment करते हैं, तो इस पे मिलेगा आपको 2% का cash pack, yes, neon subscription जो है, वो आपको free मिलने वाला है, पहली बात तो यह है, प्लस जब इस credit card से आप UPI के through payment करेंगे, kiwi app से अपने yes bank click credit card को link करके, तो इस पे आपको 100 रुपे spend करने पे 2% का cashback मिलेगा, यहाँ पे minimum जो transaction है वो आपका 50 रुपे का होना चीए, याने कि जब आप 50 रुपे spend कर रहे होंगे, UPI के through अपने इस credit card को kiwi app से link करके, तो 50 रुपे spend करने पे मिलेंगे आपको 4 kiwis, तो 50 रुपे पे बचत हुई आपकी 1 रुपे की and 100 रुपे के transaction पे आपकी बचत होगी पूरे 2 रुपे की बराबर ही आप kiwis earn कर सकते हैं और आपको कम से कम 500 kiwis चाहिए उनको redeem करने के लिए अगर आप 500 kiwis अपने wallet में save कर लेते हैं, तो उनको आप जब redeem करते हैं, तो directly आपके जो kiwi app से आपका bank account link होगा, उसमें उसको directly credit कर दिये जाता है, real money में kiwi app के जो partner credit cards है उनकी neon subscription के अंडर आप जो है 5% तक का cashback earn करते हैं, कैसे करेंगे आप, जैसे आप अपने credit card से 50,000 rupees spend करते हैं kiwi app के थूँ या फिर online spend पे, तो अगर आप 50,000 rupees अपने credit card से 1 साल के अंदर spend कर देते हैं तो आपके total spend पे आपको 3% का cashback मिलेगा, मान लीजे कि आपने एक साल में अपने credit card से 50,000 rupees spend कर दिये, तो पूरे के पूरे 50,000 का जो 3% होगा या नहीं कि 1500 rupees आपको 3% के हिसाब से cashback मिल जाएगा, बट आपको ध्यान रखना है कि 0.50% जो base reward structure है that is for online spends and 2% का जो आपका UPI spends पे आप spend करके 2% आप earn करेंगे, तो ये inclusive होगा इस 3% में, मतलब साफ है कि अगर आपने credit card से आप 50,000 rupees एक साल में spend नहीं कर पाते, कीवी app के through, या फिर online spends पे तो वहाँ पे आपको 0.5% का cashback तो मिलेगा, online spends 2% का मिलेगा जो आप UPI payment करेंगे उस पे, बट अगर आप 50,000 rupees total spend कर लेते हैं तो आपको total जो होगा, वो 3% automatically हो जाएगा, यारे कि 50,000 rupees spend करने पे आपको पूरे 1500 rupees की saving होगी, and plus इस पे मिलेगा आपको one airport lounge access domestic airport lounge access मिलेगा 1800 rupees की value का, बिलकुल free अगर आप 50,000 rupees का milestone है, इसको achieve कर लेते हैं and अगर आप एक साल के अंदर एक लाग रुपे spend कर लेते हैं, तो इस पे मिलेगा आपको 4% का cashback यारे कि जो total spend होगा उसका 4%, अगर आपने एक लाग रुपे spend किये हैं, तो आपको 4,000 rupees का cashback मिल जाएगा प्लस मिलेगा इस पे एक और airport lounge access, 50,000 rupees के लिए एक मिलेगा and plus 50,000 rupees अगर आपने spend किये, तो आपको 2 मिलेंगे, यानि कि total 1,000,000 rupees spend करने पे आपको 2 airport lounge access मिलेंगे and total spend का 4% cashback मिलेगा, जिसमें inclusive होगा, base reward structure and जो UPI payments कर रहे हैं, 2% के हिसाब से वो, तो total आपको 1,000,000 rupees spend करने पे 4% का total spend पे cashback मिलेगा, प्लस आपको उस पे 2 airport lounge access मिल जाएंगे, आपको ध्यान रखना है कि यह जो spend based आप milestone achieve कर रहे हैं, जो excluded categories हैं, अगर आप उन पे spend करते हैं, तो उसको calculate नहीं किया जाएगा, screen पे आप देख सकते हैं कि किन-किन categories को exclude किया है, याने कि अगर इन पे spend करेंगे तो आपको इन पे पहले तो कोई कीवीज मिले, नहीं मिलेंगे and प्लस इनको milestone के लिए भी calculate नहीं किया जाएगा, इसरा milestone आपको यहाँ पे मिलता है कि अगर आप एक साल में अपने credit card से 1,500,000 रुपे याने की 1,50,000 रुपीज spend कर लेते हैं तो total cashback मिलेगा आपको 5% का, जो online and UPI पे 2% का है, online spend पे 0.50% का है वो inclusive है, आपको 7,500 रुपीज की exact saving होने वाली है, प्लस इस पे मिलेगे आपको airport lounge access तो यहाँ पे आप 1,500,000 रुपे अगर spend कर लेते हैं तो 3 airport lounge access आपको 1 साल में मिल जाएंगे और total spend पे 5% का cashback मिल जाएगा तो new on subscription के थूँ आपको यह 3 milestones मिलते हैं, जिसमें आप अपना 1 साल में 1,500,000 रुपे spend कर ले रहे हैं तो उस पे पूरा 5% का cashback प्लस 3 airport lounge access तो जिन लोगों को यह subscription बिलकुल free मिल रहा है, उन लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, बट अगर आप 999 रुपीज का fee पे करके यह membership लेते हैं तो इस पे आपको exact 6,501 रुपी की saving होने वाली है, अगर free मिल गया तो आप 1,500,000 रुपे spend करके एक साल में 7,500 रुपे बचा सकते हैं 5% के हिसाब से, बट अगर आप यह membership purchase करते हैं, subscription लेते हैं तो यहाँ पे आपको 999 का जो fee है, उसको pay करने के बाद, जो 7,000 रुपीज पास पहले से अगर card है, and क्योंकि अगर नया लिया तो free में मिलेगी ही मिलेगी यह आपको, बट अगर आपके पास पहले से subscription नहीं है, तो आपको वही आपके UPI payments पे 1% का value back मिलेगा, यानि कि 100 रुपीज अगर spend करते हैं, total आप अपने कीवी app से 50 रुपीज का एक transaction calculate किया जाता है, तो 50 रुपीज पे आपको 2 कीवीज मिलेंगे, 50 पैसे की value के, and अगर 100 रुपीज spend कर लेते तो 4 कीवीज मिलेंगे, 1 रुपी की value के, तो इस हिसाब से UPI payments पे तो आपको 1% का value back मिलेगा, and other जो spend होगे, वही 50 रुपीज spend करने पे आपको 1 कीवी मिलेगा, या नहीं की 100 रुपे पे आपको 50 पैसे की बचत होगी, और अगर आप ये वाला credit card, yes bank वाला, या फिर access वाला apply करते हैं, और आपका card reject हो जाता है, approval नहीं मिलता, तो don't worry, वहाँ पे आपको FD वाले credit card की wait list का option दिखा दिये जाएगा, आप उसको join कर सकते हैं, जब ये credit card officially introduce हो जाएगा, FD वाला, तो आप उसको apply कर सकते हैं, क्योंकि मैंने yes bank वाला try कर लिया है, अगर वो approved हो जाते हैं, तो बढ़िया है, नहीं हुआ तो जब fixed deposit वाला होगा, तो मैं उसको ही apply करूंगा, क्योंकि 1 परसेंट या 2 परसेंट का जो cashback मिलेगा, UPI payments पे इस credit card से, that is good, तो वही 6-7 परतिशत का interest मिल जाएगा, fixed deposit पे और extra 1 परसेंट का ये जो UPI payments पे है, ये cashback मिलेगा, so, कोई बुरा ही नहीं है, तो आपको कैसा लगा ये credit card, do mention in the comment section, if you want to apply it, description में link है, and अपना opinion जरूर शेर कीज़ेगा, comment section में, और अपने जो दोस्त हैं, आपके या family है, रिष्चेदार हैं, जिनको ये credit cards में interest है, उनके साथ भी इस video को जरूर शेर कीज़ेगा, मिलते नेक्स वीडियो में तब तक अपना धियान रखेगा, बाई बाई